हाय फ्रेंड, मैं assistant loco pilot Nandlal Maurya आपके यूट्यूब में स्वागत करता हूँ। मैं आज आप लोगों को पीवी इंजीनियरिंग डिपार्टमेंटल से डिपार्टमेंटल परीक्षाओं में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसको सॉल्व करा रहा हूँ। यदि मेरा वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। क्वेश्चन पे चलते हैं। फोर्टी वन नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, बीजी पर कह रहा है बीजी पर 50 के एम पी एच से कम गति के लिए कर्व के रीअलाइनमेंट के लिए वर्साइन में बदलाव की सीमा कितने एम एम है? तो 41 का क्वेश्चन है डी, कितना है? चालीस एम एम, चालीस एम एम होती है। क्या है? 41 नंबर, बीजी पर 50 के एम पी एच से कम गति के लिए कर्व के रीअलाइनमेंट के लिए वर्साइन में बदलाव की सीमा कितने एम एम होती है? तो डी ऑप्शन सही है, चालीस एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन का फोर्टी टू, बयालीस नंबर का क्वेश्चन है, टर्न आउट के नवीनीकरण के लिए, टर्न आउट के नवीनीकरण के लिए किस मशीन का प्रयोग होता है? तो ये होता है सी ऑप्शन है T twenty eight, option number C सही है, होता है टी ट्वेंटी एट प्रकार का जो मशीन होता है उसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंक्रीट स्लीपर के साथ तेरह मीटर लंबे पैनल की हैंडलिंग के लिए कितने टन वाला पोर्टल क्रेन उपयोग करते हैं? तो ये फोर्टी थ्री, तिरालीस नंबर का क्वेश्चन है। तिरालीस नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, देखिए फिर से, कंक्रीट स्लीपर के साथ, कंक्रीट स्लीपर के साथ तेरह मीटर लंबे पैनल की हैंडलिंग के लिए कितने टन वाला पोर्टल क्रेन उपयोग करते हैं? तो फोर्टी थ्री का बी ऑप्शन सही है, नाइन्टी, नाइन टी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, T R T, T R T working के पीछे पहली टैपिंग के बाद गाड़ी की गति होनी चाहिए। तो 44 नंबर का क्वेश्चन सी ऑप्शन सही है, सी sixty K M P H, sixty K M P H क्या है? फोर्टी फोर, चौवालीस number T R T working के पीछे पहली टैपिंग के बाद गाड़ी की गति होनी चाहिए, तो ये होती है sixty K M P H. Next question है, सहायक ट्रैक का गेज होना चाहिए, सहायक ट्रैक का गेज होना चाहिए। पैंतालीस नंबर का क्वेश्चन है, पैंतालीस का बी ऑप्शन सही है। बी ऑप्शन कितना है? चौंतीस सौ, चौंतीस सौ एम एम होता है, चौंतीस सौ एम एम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है छियालीस नंबर, सिक्सटी के जी रेल में अनुमत भार में कमी कितना होता है? तो ये होता है फोर्टी सिक्स, छियालीस नंबर का बी ऑप्शन सही है। बी are sixty six percent कितना होता है? सिक्स परसेंट होता है। छियालीस नंबर, सिक्सटी किलोग्राम ये सिक्सटी किलोग्राम रेल में अनुमत भार में कमी कितना होता है? सिक्सटी परसेंट, सिक्स परसेंट होता है। बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजीए रूट पर, बीजीए रूट पर कर्व ट्रैक पर पार्श्व घिसाव के लिए अनुमत सीमा कितनी होती है? तो फोर्टी सेवन नंबर, सैंतालीस नंबर का सी ऑप्शन सही है। सी ऑप्शन सही है, आठ एम एम, कितना? आठ एम एम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़तालीस नंबर का, बीजी सी व डी रूट पर कर्व ट्रैक पर पार्श्व घिसाव के लिए अनुमत सीमा कितना होता है? तो फोर्टी एट नंबर का डी ऑप्शन सही है, फोर्टी एट का डी ऑप्शन सही है, दस एम एम, दस एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन है, उनचास नंबर, बीजीए रूट पर सीधे ट्रैक पर पार्श्व घिसाव के लिए अनुमत सीमा कितनी होती है? तो फोर्टी नाइन का बी ऑप्शन सही है, सिक्स एम एम, कितना होता है? सिक्स एम एम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचास का, बीजी सी व डी रूट पर सीधे ट्रैक पर पार्श्व घिसाव के लिए अनुमत सीमा कितनी होती है? तो इसका सी ऑप्शन सही है, आठ एम एम होती है। कितना? आठ एम एम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्यावन, पार्श्व घिसाव टॉप लेवल से कितने नीचे मापते हैं? इक्यावन नंबर का क्वेश्चन है, पार्श्व घिसाव टॉप लेवल से कितने नीचे मापते हैं? तो ये इक्यावन नंबर का ए ऑप्शन सही है, तेरह से पंद्रह एम एम, तेरह से पंद्रह एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बावन नंबर का क्वेश्चन है, प्राथमिक नवीनीकरण करते समय प्राथमिक नवीनीकरण करते समय स्लीपर से स्लीपर पर गेज का अनुमत अंतर होता है। बावन का सी ऑप्शन सही है, बावन का सी ऑप्शन सही है, प्लस माइनस दो एम एम, प्लस माइनस दो एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रैक नवीनीकरण के तुरंत बाद ट्रैक ट्रैक नवीनीकरण के तुरंत बाद कितने गति से गाड़ी चलाते हैं? तो तिरपन नंबर का बी ऑप्शन सही है, चालीस के एम पी एच से, चालीस के एम पी एच से चलाते हैं, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौवन नंबर का क्वेश्चन है, बीजी रूट पर sixty K G ninety U T S rail section पर कितने जी एम टी की सीमा पार करने पर ट्रैक नवीनीकरण किए किया जाता है? तो चौवन नंबर का क्वेश्चन डी ऑप्शन सही है, आठ सौ। चौवन नंबर का बीजी रूट पर sixty K G ninety U T S rail section पर कितने जी एम टी की सीमा पार करने पर ट्रैक नवीनीकरण किया जाता है? तो आठ सौ G M T. Next question है, गहरी छनाई के बाद गहरी छनाई के बाद मैनुअल पैकिंग द्वारा गति प्रतिबंध को कितने दिन में सामान्य किया जाता है? पचपन नंबर का ए ऑप्शन सही है, इक्कीस दिन में। कितना? इक्कीस डे सामान्य किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छप्पन नंबर का क्वेश्चन है, रेल नवीनीकरण के रूप में ट्रैक के फुट में अनुमत संरक्षण कितना होता है? तो छप्पन का ए ऑप्शन सही है, कितना होता है? एक दशमलव पाँच एम एम, एक दशमलव पाँच एम एम होता है, एक दशमलव पाँच एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्तावन नंबर का क्वेश्चन है, रेल नवीनीकरण के रूप में बावन के जी रेल में अनुमत वर्टिकल घिसाव कितना होता है? सत्तावन नंबर का सी ऑप्शन सही है, Eight M M, eight M M होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठावन number, P Q R S, P Q R S के लिए सहायक ट्रैक वर्तमान ट्रैक से कितना ऊंचा होना चाहिए? तो अट्ठावन नंबर का बी ऑप्शन सही है, पचास एम एम, पचास एम एम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठावन उनसठ नंबर, क्लास थर्ड अनुपयोगी सिरों को किस रंग से पेंट करना चाहिए? क्लास थर्ड अनुपयोगी सिरों को किस रंग से पेंट करना चाहिए? तो ये ऑप्शन नंबर आपका उनसठ नंबर का ए ऑप्शन सही है, रेड से। कि, किससे करते हैं? रेड से करते हैं, रेड से करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेल नवीनीकरण के रूप में सिक्सटी के जी रेल में अनुमत वर्टिकल घिसाव कितना होता है? तो सिक्सटी का साठ का बी ऑप्शन सही है, तेरह एम एम, तेरह एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेल नवीनीकरण, रेल नवीनीकरण नया ट्रैक बिछाते समय सीधे ट्रैक पर जोड़ों की गुनिया में अनुमत वर्टिकल छूट कितना होता है? तो ये होता है सी ऑप्शन सही है, प्लस माइनस दस एम एम, प्लस माइनस दस एम एम होता है, प्लस माइनस दस एम एम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या कह रहा था एक सिक्सटी वन में, रेल नवीनीकरण नया ट्रैक बिछाते समय सीधे ट्रैक पर जोड़ों की गुनिया में अनुमत वर्टिकल छूट कितना होता है? तो ये होता है प्लस माइनस दस एम एम। आपका ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी टू नंबर का क्वेश्चन है, बासठ नंबर, मशीन अनुरक्षण के अंतर्गत कंक्रीट स्लीपर ट्रैक पर S S E, S S E प्रभारी द्वारा पुश ट्राली निरीक्षण की आवृत्ति माह में कितनी बार करते हैं? तो बासठ का बी ए ऑप्शन सही है, एक बार, एक बार करते हैं, एक बार करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ऑप्शन सही है। मशीन, तिरसठ नंबर का क्वेश्चन, मशीन अनुरक्षण के अंतर्गत, मशीन अनुरक्षण के अंतर्गत कंक्रीट स्लीपर ट्रैक पर JE oblique SSC sectional द्वारा पुश ट्राली निरीक्षण की आवृत्ति माह में कितने बार है? तो ये तिरसठ नंबर का बी ऑप्शन सही है, दो बार, दो बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी ऑप्शन सही था। चौंसठ नंबर का क्वेश्चन है, पुश ट्राली द्वारा ट्रैक का निरीक्षण किस अवस्था में किया जाता है? पुश ट्राली द्वारा ट्रैक का निरीक्षण किस अवस्था में किया जाता है? तो चौंसठ का ए ऑप्शन सही है, फ्लोटिंग। क्या है? फ्लोटिंग, फ्लोटिंग के द्वारा समय किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पैंसठ नंबर, किसके द्वारा वर्टिकल ओसिलेशन मापे जाते हैं? किसके द्वारा वर्टिकल ओसिलेशन मापे जाते हैं? तो सिक्सटी फाइव का ए ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन सही है, ओ एम एस दो हज़ार, ओ एम एस दो हज़ार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ऑप्शन सही है। सिक्सटी सिक्स, छाछठ नंबर, एक सौ तीस के एम पी एच से अधिक गति वाले रूट पर ट्रैक रिकॉर्डिंग की आवृत्ति क्या है? तो ये सिक्सटी सिक्स का बी ऑप्शन सही है, दो माह में एक बार, दो माह में, में एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सड़सठ नंबर का क्वेश्चन है, 110 के एम पी एच से अधिक तथा 130 के एम पी एच से तक गति वाले रूट पर ट्रैक रिकॉर्डिंग की आवृत्ति क्या है? तो सिक्सटी सेवन का सी ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन तीन बार, तीन माह में एक बार। क्या है? तीन माह में एक बार। नेक्स्ट ये क्वेश्चन क्या था? माह, दो माह में एक बार हो, सिक्सटी सिक्स का भी ये दो माह में एक बार था, और ये sixty seven, sixty seven number, एक सौ दस के एम पी एच प्रति एक सौ दस के एम पी एच से अधिक तथा एक सौ तीस के एम पी एच तक गति वाले रूट पर ट्रैक रिकॉर्डिंग की आवृत्ति क्या है? तो ये सी ऑप्शन सही है, तीन माह में एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अड़सठ नंबर एक सौ दस के एम पी एच से एक सौ दस के एम पी एच से O M S O M S दो हज़ार की आवृत्ति क्या है? तो अड़सठ का ए ऑप्शन सही है, माह में एक बार, माह में में एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़सठ नंबर, लिखा समयी ए डी ई एन का पुनर्निरीक्षण की आवृत्ति क्या है? तो सिक्सटी नाइन नंबर का क्वेश्चन है, ए ऑप्शन सही है, वर्ष में एक बार मानसून के बाद। समयी का पुनर्निरीक्षण की आवृत्ति क्या है? मतलब ए डी ई एन के द्वारा जो निरीक्षण करते हैं तो वर्ष में एक बार मानसून के बाद, ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है T G I T G I का मान कितने से अधिक होने पर ट्रैक का अनुरक्षण आवश्यक नहीं है? तो ये सत्तर नंबर का डी ऑप्शन सही है, अस्सी अस्सी T G I. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन है शताब्दी रूट पर ओ एम एस दो हज़ार ट्रैक मॉनिटरिंग की आवृत्ति क्या है? तो सेवेंटी वन का ए ऑप्शन सही है, माह में एक बार, माह में एक बार, माह में एक बार। सेवेंटी टू नंबर का क्वेश्चन है, टी आर आर सी क्या है? तो ये बहत्तर, बहत्तर का बी ऑप्शन सही है, truck track recording cum research car. क्या है? Truck recording cum research car, ये ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सेवेंटी थ्री नंबर, तिहत्तर नंबर क्वेश्चन, कितने से बड़े ओ एम एस पी खराब स्थान दर्शाते हैं? कह रहा है कितने से बड़े, कितने से बड़े O M S, O M S P खराब स्थान दर्शाते हैं? तो सेवेंटी थ्री का बी ऑप्शन सही है, पॉइंट टू ग्राम।
नेक्स्ट बी ऑप्शन है point two gram. Next question है चौहत्तर नंबर का क्वेश्चन क्या कर रहा है, T R C T R C में गेज स्प्रिंग लोडेड फीलर द्वारा रेल सतह से कितने एम एम तक मापा जाता है? तो सेवेंटी फोर का ए ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन है तेरह से पंद्रह एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचहत्तर नंबर का क्वेश्चन है, नए व्हील के लिए, नए व्हील के लिए मानक प्ले कितने एम एम होता है? पचहत्तर का ए ऑप्शन सही है, उन्नीस एम एम, उन्नीस एम एम, ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साठ साठ हूटर की अवधि कितने सेकंड होती है? तो सेवेंटी सिक्स का डी ऑप्शन सही है, क्या है? पैंतालीस सेकंड, पैंतालीस सेकंड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सतहत्तर नंबर का, कारण स्पष्ट न होने पर ट्रैक के माप कितने मीटर पीछे से ली जा ली जाती है? सतहत्तर का ए ऑप्शन सही है, सौ मीटर, सौ मीटर, सौ क्या है, सौ मीटर। क्या है सतहत्तर का, कारण स्पष्ट न होने पर ट्रैक की माप कि, कितने मीटर पीछे ली जाती है? तो ये ली जाती है सौ मीटर पीछे लिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठहत्तर नंबर, कारण स्पष्ट न होने पर ट्रैक की माप कितने मीटर आगे से ली जाएगी? तो ये है अठहत्तर नंबर का डी ऑप्शन सही है, अठहत्तर नंबर का डी ऑप्शन सही है, पैंतालीस मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन नंबर, वरिष्ठ अधीनस्थ जांच समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो सेवेंटी नाइन का ए ऑप्शन सही है, तीन सदस्य होते हैं। वरिष्ठ अधीनस्थ जांच समिति में कितने सदस्य होते हैं? तीन सदस्य होते हैं। अस्सी नंबर का क्वेश्चन है, मालगाड़ी के लिए, मालगाड़ी के लिए व्हील फ्लैंज की अस्वीकृति की सीमा कितनी होती है? तो ये अस्सी का डी ऑप्शन सही है, सोलह एम एम। कितना होता है? सोलह एम एम होता है। इस तरह से अस्सी नंबर तक का क्वेश्चन समाप्त हुआ और मैं अगला वीडियो फिर लेकर आऊँगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।